Hello fans, welcome back to my channel फेंच पीले गंदे दातों को हमीशा के लिए दूज जैसा मूती जैसा गोरा बना सकते हैं आपापनी दातों को healthy बना सकते हैं मांतर आपको दो लसन की कलिया यूज करनी है Hello fans, welcome back to my channel फेंच अगर आपकी दातों में सड़न की समस्या हो गई है दातों में से कून आने लग गया है आपके दात इतने कमजोर हो गए है कि आप अच्छे से कुछ भी नहीं खा पा रहे हैं तो मात्र आपको लस्टन की दो कलिया लेनी है और इनका यूज करना है इनके यूज से आपके दात इतने स्ट्रॉंग हो जाएंगे इतने हेल्दी हो जाएंगे कि आपने कभी सोचा भी नहीं होगा कि मात्र आपको लस्टन की दो कलियों से आपको इतना फाइदा हो सकता है तो ज़्यादा टाइम ना ले तो चलिए शुरू करते हैं आज के इस नूसके को लेकिन गाईस अगर आप अभी तक मेरे इस चैनल को सबस्क्राइब नहीं किया है या फिर चैनल पर नए है तो गाई जल्दी जाए जल्दी से चैनल को सबस्क्राइब कर लेजिए और बैजू के बैड आइकन को भी ओन कीजेगा ताकि आपको मेरे नए वीडियो की नोटिफिकेशन में इलते रहें सबसे पहले आपको करना क्या है आपको लसन की दो कलिया लेनी है और इनका एक पेस्ट बना लेना होगा आपको फेंट इससे कूटने की सायता से इसका एक पेस्ट बना कर त्यार करना होगा देखे फिंट्स इस तरह से आपको लसन को उठक लेना होगा और इस तरह से इसका पेश बना लेना होगा अब आपको मात्रिस में एक टीर और एड़ करनी है जिससे आपके दातों को बहुत अच्छा पाइदा होने वाला है यानि कि आपके दाटों का मजबूती देगा और आपके दाट strong और healthy भी बनाएगा आपको इसके अंदर add करना होगा फिंट, salt यानि कि नमक आपको फिंट इसमें थोड़ी सी मातर में नमक add करना है, इतनी सी मातरा में और इसके बाद आपको इस paste को mix कर लेना होगा इसे करने के बाद आपके मुँ में से लसन की बदबू आएगी तो उसे दूर करने के लिए या तो आप माउथ फैशनर से यूज कर सकते हैं या फिर अपने ब्रस पर तोड़ी सी तूथ पेस्ट लीजे जो भी तूथ पेस्ट आप यूज करते हैं उससे अपने दातों को बर इसका यूज करना है दो बार के यूज सही आपको इतना अच्छा पाइदा होने वाला है कि आपने कभी सोचा भी नहीं होगा कि आखिर आपके साथ इस चमतकार हुआ कैसे हैं तो फिर्ट्स अगर आप भी अपने दातों को मजबूती देना चाहते हैं दातों के लंबी उम लागे तो जल्दी से जाए वीडियो को लाइक कीचे शेयर कीचे और कमेंट्स के जरिये मुझे जरूर बताएं मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में तब तक के लिए बाई बाई दोस्तों